Hi guys welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपने smoothening या रिबॉन्डिंग करवाई है, उसके बाद आपके बाल बिल्कुल ख़राब हो चुके हैं, बालों में बिल्कुल भी जान नहीं है, झड़ते बालों से आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो मैं आपके साथ एक ऐसे वाला शैम्पू शेयर करूँगी कि बालों की सारी प्रॉब्लम्स उससे दूर हो जाएंगी। तो वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगेगी, वीडियो को कर दे लाइक, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स समर सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो समर सीज़न में हमें जो झड़ते बालों की प्रॉब्लम होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है। थिन हेयर हमारे हो सकते हैं अगर हमारे बाल काफ़ी ज़रा झड़ते हैं या टूटते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स हम smoothening करवा लेते हैं, smoothening के वन ईयर के बाद जब हमारी smoothening बिल्कुल निकल जाती है, बाल हमारे इतने ज़्यादा रफ़ और डैमेज हो जाते हैं, बालों में कोई शाइनिंग ही नहीं रहती, नीचे हमारे जो एंड्स होते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं। smoothening वाले बालों को रिपेयर करने के लिए भी हमें कुछ ऐसा शैम्पू चाहिए होगा जिससे हमारे बाल बिल्कुल हेल्थी हो जाए, हेयर फॉल हमारा काफ़ी हद तक कम हो। तो आप देख सकते हैं मेरे पास ब्लश एंड बनी का ऑर्गेनिक्स का humble fourteen herbs shampoo. Friend जो शैम्पू है इसमें अनियन ऑयल भी है, जो कि फ्रेंड्स अनियन तो आप जानते हैं कि अनियन बालों के लिए इतना ज़्यादा अच्छा आता है, बालों को healthy and long and strong बनाने में हेल्प करता है। अनियन में काफ़ी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। जो ये शैम्पू है इसमें एस एल एस नहीं है, ना ही कोई केमिकल है, ना ही कोई पैराबिन है, ना ये शैम्पू टॉक्सिन फ्री है, no mit and C M I T भी इसमें नहीं है, ना ही इसमें कोई भी आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस है। तो आपके बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा हर्बल है, सेफ़ है। तो अगर आप समर सीज़न में कोई अच्छा शैम्पू ट्राई करना चाहते हैं जो कि आपके बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्थी बनाए, हेयर फॉल को 95% कंट्रोल करे, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। 300 हंड्रेड एम एल हमें इसकी पूरी क्वांटिटी मिल रही है। 100% जो शैम्पू है नेचुरल है, बेबी सेफ़ है, प्रेगनेंसी सेफ़ है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो इस शैम्पू का मैं आपको प्राइस बता दूँ, फोर फिफ्टी रुपीज़ इसका प्राइस है। तो काफ़ी ज़रा अच्छी हमें क्वांटिटी इसकी मिल रही है। ये बिल्कुल herbal shampoo, आप इसे इसके पीछे देख सकते हैं, इसमें इतने ज़रा अच्छे इंग्रेडिएंट्स है। इसमें लैवेंडर है, ब्रह्मी है, शिकाकाई है, रीठा है, आंवला है, करी लीफ है। आप इसे इसके पीछे सब कुछ पढ़ सकते हैं। इतना ज़्यादा ये herbal shampoo है कि बालों को कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देगा, बालों को नेचुरल तरीके से हेल्थी बनाने में हेल्प करेगा। सबसे सबसे अच्छी फ्रेंड्स मुझे इस शैम्पू की बात लगी कि ये बिल्कुल herbal shampoo है, हर एक एज ग्रुप वाला इसे यूज़ कर सकता है, बेबीज़ भी इसे यूज़ कर सकते हैं। प्रेगनेंसी में भी ये जो शैम्पू है काफ़ी ज़्यादा आप इसे यूज़ कर सकती हैं, क्योंकि फ्रेंड्स इसका इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, केमिकल फ्री ये शैम्पू है। बेबीज़ भी इसे यूज़ कर सकते हैं, हर एक एज ग्रुप वाला इसे यूज़ कर सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स ये टॉक्सिन फ्री है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हमें मिल रही है, आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ईजी है इसको यूज़ करना। पंप आप देख सकते हो हमें मिल रहा है। तो मुझे शैम्पू का रिज़ल्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। तो आप देख सकते हो इसको मैं आपको यूज़ करना बताऊंगी कि आप इसे कैसे यूज़ करें।
जैसे कि फ्रेंड्स मार्केट में बहुत ज़्यादा शैम्पूज़ अवेलेबल होते हैं बट हम उसे प्रेगनेंसी में यूज़ नहीं कर सकते बेबीज़ पे यूज़ नहीं कर कर सकते बट ये आप इस शैम्पू को प्रेगनेंसी में भी अपनी यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई भी फ्रेंड्स आपको साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा तो आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखिए। सबसे पहले आपको अपने बालों को वेट कर लेना है। इस शैम्पू की लेदर भी बहुत ज़्यादा अच्छा करता है तो थोड़ी सी क्वांटिटी आपको लेनी पड़ेगी। इसकी जो फ्रेगरेंस है इतनी ज़्यादा लाइट है, कोई भी आर्टिफिशियल इसमें कोई भी फ्रेगरेंस नहीं ऐड की हुई है। क्योंकि फ्रेंड्स कुछ लोगों को आर्टिफिशियल फ्रेगरेंस वाले या स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस वाले शैम्पू सूट नहीं करते तो स्मूथनिंग करवाने के बाद भी आप इस शैम्पू को ट्राई कर सकते हैं। जैसे कि स्मूथनिंग आपके वन ईयर हो चुका है स्मूथनिंग को, स्मूथनिंग वाले बाल आपके बहुत ज़्यादा रफ हो चुके हैं, ड्राई हो चुके हैं, बालों में कोई शाइनिंग नहीं है, तो आप अपने झड़ते बालों से बहुत ज़्यादा परेशान हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप देख सकते हैं शैम्पू कितना ज़्यादा लेदर करता है। मुझे इसकी फ्रेगरेंस इतनी ज़्यादा अच्छी लगी, बिल्कुल लाइट इसकी फ्रेगरेंस है और बहुत ज़्यादा हर्बल है, इतने ज़्यादा अच्छे इंग्रेडिएंट्स इसमें डाले गए हैं। तो आप देख सकते हैं शैम्पू बहुत ज़्यादा लेदर करता है। तो वीक में एक बार भी या दो बार भी अपना हेयर वॉश आप इसे करेंगे तो बाल बहुत ज़्यादा आपके हेल्थी हो जाएंगे। बाल इतने ज़्यादा स्मूथ हो जाते हैं इसमें, क्योंकि इतनी ज़्यादा हर्बल चीज़ें इसमें डाली हुई है, रीठा इसमें डाला है, तो कोई भी आपको अलग से कंडीशनर लगाने की भी नीड नहीं होगी। एज अ कंडीशनर भी ये, ये आपके बालों पे वर्क करेगा। तो अच्छे से बालों को आप इसे धो लें, क्योंकि फ्रेंड जब हम स्मूथनिंग करवाते हैं तब तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा शाइनिंग बालों में होती है, बाल बहुत ज़्यादा हेल्थी रखते हैं। बट वन ईयर के बाद या टू ईयर के बाद हमारे बालों में जो नमी होती है, पहले जैसे जो हमारे बाल होते हैं वो नहीं रहते, बाल बहुत ज़्यादा रफ और डैमेज हो जाते हैं। तो बालों को पहले के तरीके की तरह हेल्थी बनाने के लिए हम कुछ ऐसा शैम्पू या ऐसा मास्क मास्क यूज़ करना चाहते हैं जिससे बाल हमारे हेल्थी हो जाए। तो आप इस शैम्पू को एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दिया है, तो लिंक के थ्रू आप इसे ज़रूर परचेज़ करके देखिए। एक बार इस शैम्पू को आप ट्राई करेंगे तो रिग्रेट नहीं नहीं करेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें अनियन भी है, अनियन ऑयल इसमें है। अनियन तो आप जानते हैं कि बालों के लिए कितना ज़्यादा हेल्थी होता है, तो एक ही बार में आपको इसका रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। हेयर फॉल को बहुत हद तक आपका इससे कम हो जाएगा। तो मुझे इस शैम्पू का रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, मुझे अपने बाल हेल्थी लगे, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगे मुझे जब मैंने इससे शैम्पू किया अपना। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका लिंक दिया है। सेंसिटिव अगर आपकी स्कैल्प है तो आपको कोई शैम्पू भी सूट नहीं करता है, तब भी आप इस शैम्पू को ट्राई कर सकते हैं। रिज़ल्ट आपके सामने है। बाल बहुत ज़्यादा सिल्की एंड सॉफ्ट लग रही हैं। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दे, चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.